असलाम लेकुम गाइज आज जीस चीज को मैं एक्स्प्लेइन कर रहा हूँ वो है पोलाराइजेशन आफ लाइट अच्छा आपको ये बात तो मालिए है लाइट क्या है वेव ही सुरत में ट्रेवल करता है लाइट को अलेक्ट्रो मेगनेटिक वेव भी कहते हैं सबसे पहले अच्छ आपको और ऐसे प्रेक्टिकडिक वे करता है अकर प्रोपागेशन आफ लाइट इस तरफ है तो electric field travel इस तरफ करेगा हम कह सकते हैं अगर propagation x-axis पे है तो light यह है y-axis पे electric field travel करेगा y-axis पे यह क्या है इसको propagation कहते है अच्छा इन जर्नल केस आपको पता है light के पास light के जो है ना बहुत सारे electric field है light में और बहुत सारे magnetic field है ठीक है electric field की जो direction होती है वो fix नहीं होती अब हम यहाँ पे देखिए यह अन पोलाराइज light है यहाँ पे भी travel कर रहा है यहाँ पे भी travel कर रहा है तरम्यान में यह भी travel कर रहा है मतलब के कोई fix direction नहीं है ठीक है यह करते है unpolarized light in three dimension है अब इसको हम तूट बेशे है यह अगर यहाँ पे हम देखें उपर भी जा रहा है नीचे भी जा रहा है इसको हम कहते है unpolarized light in two dimension अब basically हमने क्या करना होता है unpolarized light को polarized करना होता है इसको हम क्या कहते है इसको हम क्या कहते है इसको हम कहते है Polarization अब इसको light हम Polarize कैसे करते हैं इसकी जो direction है, propagation है उसको हम fix कर देते हैं ठीक है, यह light अगर यह देखें यहाँ पर only एक propagation में है एक direction में है, direction fix हो गाई ट्रैवल कर रहा है, तो इसको कहते हैं Polarizing light Polarization of light अब यह देखें, सिर्फ इस direction में है एक plan में है, तो इस यह क्या है यह polarized light है अच्छा, अब इसको polarizing हम करते कैसे हैं यह देखें, टू डिमेंशनल unpolarized light है, यहाँ हमने क्या लगा दिया polarizer लगा दिया है, यह polarizing filter लगा दिया तो light क्या होगा polarized हो गया, ठीक है ना अच्छा, आज आपके अच्छा की अच्छा लगा दिया अच्छा लगाए, तो इसकी इंटेंस्टी ज्यदा होती है तो इसकी को रेडियूस कर देते हैं ठीक है, तो इसलिए मिंच्छा नहीं होता टैंक्यू